बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, I hope you all are doing well. आज का जो हमारा टॉपिक है that's about the Declaration of Independence, action of Second Continental Congress. ये टॉपिक यूएस हिस्ट्री से रिलेटेड है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक के एमसीक्यूज़ और क्वेश्चंस वगैरह आपसे CSS, PMS, different interviews और डिफरेंट टेस्ट वगैरह में पूछे जाते हैं। सो इस टॉपिक को आप लोग इग्नोर नहीं करना। और ये जो Declaration of Independence है ये किसने रिप्रेजेंट की थी? Thomas Jefferson. Thomas Jefferson कौन थे? ये एक अमेरिकन थे। Thomas Jefferson पे ऑलरेडी मेरी एक वीडियो बनी है उसकी बायोग्राफी से रिलेटेड, सो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या इसी वीडियो के नीचे होगा पार्ट 1 के नाम से, क्योंकि ये टॉपिक हम 3 पार्ट्स में कवर करेंगे। पार्ट 1 ऑलरेडी डिस्कस हुआ है जिसमें हमने Thomas Jefferson की बायोग्राफी देखी है। ये पार्ट 2 है और इसके बाद पार्ट 3 होगा। सो सेकंड कॉन्टिनेंटल कांग्रेस है क्या, इसको भी हम नेक्स्ट स्लाइड्स में देखेंगे। The declaration of independence है क्या, इसमें क्या बताया गया है, ये सब कुछ हम स्लाइड्स में डिस्कस करेंगे जो अगले स्लाइड्स होंगे। इससे पहले मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि एक और टॉपिक था जो हमने डिस्कस किया था, common sense by Thomas Paine. ये एक और डॉक्यूमेंट था, थॉमस पेन ने लिखा था। ये तो Thomas Jefferson ने लिखा है the declaration of independence, लेकिन थॉमस पेन ने कॉमन सेंस एक टॉपिक लिखा है, एक डॉक्यूमेंट रिप्रेजेंट की। सो उसको ज़रूर देख लीजिएगा, वो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, वो भी इसी से रिलेटेड है। जब आप उस टॉपिक को समझेंगे तो आपको ये the declaration of independence topic समझना बहुत ही ईजी लगेगा। अब टाइम को वेस्ट के बगैर अपने टॉपिक की तरफ आते हैं, the declaration of independence की तरफ। सबसे पहले हम देखते हैं what is Continental Congress. Continental Congress है क्या, ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि इस टॉपिक में यही चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका कंसेप्ट भी समझना बहुत ज़रूरी है। The Continental Congress was a series of meetings held between 1774 and 1789. ये एक मतलब एक सीरीज़ थी मीटिंग्स की, और ये कब जो है लाइक मुनक्किद हुई थी? 1774 से 1789 में। In which representatives from the 13 American colonies met to discuss their grievances and organize resistance against British rule. अब इस पॉइंट को समझना बहुत ज़रूरी है। देखो, अमेरिका के 13 कॉलोनीज़ थे और वो 13 कॉलोनीज़ किसके हाथ में थे? ब्रिटिशर्स के हाथ में थे। मतलब उनको रूल कौन कर रहा था? ब्रिटिशर्स कर रहा था। अब अमेरिका को चाहिए थी आज़ादी। अमेरिका ने कहा कि भाई हम तुम्हारे साथ क्यों रहें, हमें अपने मुल्क बनाना है, हमने अलग जीना है, हमें फ्रीडम चाहिए। तो इसके लिए इन्होंने किसको रिप्रेजेंट किया आगे? सबसे इम्पोर्टेंट जो फिगर है वो Thomas Jefferson है। अब Thomas Jefferson ने क्या किया? Thomas Jefferson ने भाई आगे से क्या रिप्रेजेंट की? The declaration of independence represent की।
तो यहाँ तक आपको I hope समझ आई होगी कि 13 कॉलोनीज थी, वो किसके हाथ में थी? ब्रिटिशर्स के हाथ। और यही चीज़ हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था जो थॉमस पेन ने लिखी है। थॉमस पेन ने एक और डॉक्यूमेंट लिखी थी कॉमन सेंस के नाम से, वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको ना मिस कीजिएगा, बहुत ज़रूरी है, वो भी यूएस हिस्ट्री से रिलेटेड है। खैर, the Congress played a critical role in the lead up to the American Revolution. American Revolution में कांग्रेस ने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, मीन्स कंटिनेंटल कांग्रेस ने। And in the establishment of a new government after independence was declared. अब एक और चीज़ यहाँ पे आपको एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट बताई गई है कि जैसे ही इनको डिक्लेयर मतलब इंडिपेंडेंस मिली, मतलब आज़ादी मिली, किनको? ब्रिटिश सॉरी अमेरिकन्स को, मतलब ये 13 कॉलोनीज थी, इनको जब आज़ादी मिली ब्रिटिशर से, तो फिर भी ये जो कांग्रेस था इनका बड़ा रोल था किसमें? ये जो यूएस की गवर्नमेंट बनाने में। The first Continental Congress was convened in Philadelphia in September 1774. तो ये 1774 इस जगह में जो है इसका सबसे पहला मीटिंग हुआ था, मतलब मुनक्किद हुआ था। In response to the intolerable acts passed by the British Parliament in response to the Boston Tea Party. तो ये इसलिए मुनक्किद हुआ था क्योंकि ब्रिटिशर्स जो थे उस वक्त जुल्म कर रहे थे, किस पे? ये अमेरिकन्स पे, जो 13 कॉलोनीज थी उनके लोगों पे जुल्म हो रहा था। तो ये मीटिंग या ये जो एक किस्म की सीरीज़ ऑफ मीटिंग्स थी, ये इसलिए मुनक्किद हुई थी। Delegates from 12 of the 13 colonies, Georgia did not attend. अब इसमें क्या बताया गया है कि 12 जो 13 कॉलोनीज थी ना, 12 जो है 12 लोगों ने अटेंड की मीटिंग, लेकिन एक ने अटेंड नहीं की, और वो कौन थी? Georgia. Georgia did not attend, Georgia ने अटेंड नहीं की। Meet to discuss a unified response to the British government's actions, the Congress issued a declaration of rights and grievances which outlaid the colonist objections to British policies. तो इन्होंने ये भी रिप्रेजेंट की कि भाई हमें आज़ादी चाहिए, इनके शिकायत, ग्रीवेंसेस का मतलब है जो शिकायत वगैरह होते हैं, वो शिकवे, गिले शिकवे जो होते हैं इनके, वो रिप्रेजेंट की कि भाई हमें आज़ादी चाहिए, हम अब मज़ीद आपके साथ नहीं रह सकते, क्योंकि आप लोग जो है, जो हमारे कॉलोनी के लोग हैं, मतलब जो 13 कॉलोनीज़ के लोग हैं, उन पे आप लोगों का जुल्म बढ़ता जा रहा है। The second continental Congress, ये तो फर्स्ट थी, देखो हमने फर्स्ट की बात की, अब second continental. The second Continental Congress convened in May 1775 में मुनक्किद हुई थी। After the outbreak of hostilities at Lexington and Concord, the Congress assumed, इस चीज़ को आप लोग इग्नोर करें, आप लोगों ने सिंपल ये समझना है कि सेकंड कॉन्टिनेंटल कांग्रेस कब हेल्ड हुई थी, 1775 में, ठीक है। The Congress assumed the role of a de facto national government. तो अगेन कहते हैं कि कांग्रेस ने बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया।
Appointing George Washington as commander in chief of the Continental Army. George Washington, ये हमने जब बायोग्राफी डिस्कस की थी Jefferson, ThomasJefferson की, उसमें हमने इस बंदे का भी जिक्र किया था। सो वो वीडियो आप लोग देख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि जॉर्ज वाशिंगटन कौन थे। उसको जो है लाइक कॉन्टिनेंटल आर्मी का कमांडर इन चीफ जो है मुकर्रर किया। इशूइंग पेपर करेंसी, और अपनी पेपर करेंसी जो है इशू की, and conducting diplomacy with foreign governments. अब इनको आज़ादी मिल गई तो इन्होंने फिर क्या किया, सॉरी आज़ादी अभी तक नहीं मिली, मतलब इन्होंने अपने जो फॉरेन गवर्नमेंट से जो डिप्लोमेसी वगैरह का सिस्टम था, जो हम कहते हैं ना डिप्लोमेटिक, ये जो है लाइक अपना बना लिया था, अपना सिस्टम बना लिया था। The Congress also drafted and sign to Declaration of Independence. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस वक्त क्या हुआ था, कांग्रेस ने साइन कर दिया था किस चीज़ पे, the declaration of independence पे। और ये किसने रिप्रेजेंट की थी, ThomasJefferson ने। ThomasJefferson ने अकेले नहीं, इसके साथ और भी थे, वो हम आगे डिस्कस करेंगे कि कौन कौन थे इसके साथ और इम्पोर्टेंट फिगर्स कौन थे। Which declare the 13 colonies to be free and independent states. मतलब उसमें यह बताया गया कि भाई जो 13 कॉलोनीज है उसको आज़ादी दी जाए, वो अब फ्री है। The Continental Congress continued to meet throughout the Revolutionary War and played a critical role in organizing the war effort and maintaining the unity of the new United States of America. After the war, the Congress was replaced by the United States Congress, which was established by the new Constitution in 1789. ये जो कॉन्टिनेंटल कांग्रेस था ऑब्वियसली ये किसके हाथ में था, ये 13 कॉलोनीज़ के हाथ में था, ठीक है। जब 13 कॉलोनीज़ बन गई, मतलब उनको आज़ादी मिल गई, तो ऑब्वियसली एक मुल्क बन गया। अब वो मुल्क जब बना तो इन्होंने उस कांग्रेस, जो कॉन्टिनेंटल कांग्रेस है, उसका नाम क्या रखा, यूनाइटेड स्टेट कांग्रेस रखा, और आज भी मौजूद है। आप टीवी में सुनते होंगे इस वर्ड को, यूनाइटेड स्टेट्स कांग्रेस। तो ये तब बना, मीन्स ये कब बना था फिर 1789 में। 1776 में इनको आज़ादी मिल गई थी, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट है, who presented the Declaration of Independence, यानी जो डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस है इसको किसने रिप्रेजेंट किया था। The Declaration of Independence was not presented by single individual. आपको अभी क्लियर कट बता दिया है कि भाई सिंगल इंडिविजुअल ने रिप्रेजेंट नहीं किया था, मतलब एक बंदे ने रिप्रेजेंट नहीं किया था डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस को, but rather it was a document that was adopted by the Continental Congress of the 13 American colonies on July 4th 1776। लेकिन ये बताया गया है कि कॉन्टिनेंटल कांग्रेस के जो दूसरे लोग थे, जो दूसरे मेंबर थे, उन्होंने भी इसके साथ मतलब एक रोल प्ले किया था 13 कॉलोनीज़ को आज़ाद कराने में। The document was primarily written by Thomas Jefferson. अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये डॉक्यूमेंट किसने लिखी थी, ThomasJefferson ने, but it was revised and edited by other members of the Continental Congress. देखो लिखी तो ThomasJefferson ने, लेकिन कहते हैं ना कि फिर एडिटिंग या दूसरे जो थोड़ी बहुत चेंजिंग वगैरह लाना, ये और मेंबर्स ने भी की है। सपोज़ आप कुछ लिखते हो, आप टीचर के सामने कुछ मतलब कुछ ऐसे वगैरह लिखते हो, अब आप ऐसे तो आपने लिखी है, लेकिन जब आप टीचर के सामने रिप्रेजेंट करते हो तो टीचर कुछ उसमें एडिटिंग करता है, कुछ आपके मिस्टेक्स बताता है। तो इसी तरह ThomasJefferson के साथ भी यही हुआ था। ThomasJefferson ने लिखा, आगे से जो और मेंबर्स थे उन्होंने थोड़ी बहुत एडिटिंग की, फिर ड्राफ्ट किया और फिर कॉन्टिनेंटल कांग्रेस के सामने रिप्रेजेंट किया।
इंक्लूडिंग जॉन एडम्स, जिसमें कहते हैं कि जॉन एडम्स था, बेंजामिन फ्रैंकलिन भी थे इसमें। After the declaration was adopted by the Continental Congress, it was printed and distributed throughout the colonies and sent to the British government. कहते हैं कि जैसे ही ये डॉक्यूमेंट बनी तो इनकी प्रिंट आउट निकाल दी गई और इसी तरह जो डिफरेंट कॉलोनीज़ थी यूएस की, मतलब जो 13 कॉलोनीज़ थी वहाँ सब भिजवा दी गई और ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी भिजवा दी गई थी। The Declaration of Independence declared the 13 American colonies to be free and independent states no longer under British rule and is considered one of the most important documents in American history. American history में इसकी बहुत बड़ी वैल्यू, ऑब्वियसली क्यों वैल्यू नहीं होगी, क्योंकि इसी की वजह से तो इनको आज़ादी मिली और इस तरह ये जो क्या कहते हैं 13 कॉलोनीज़ को जो है आज़ादी मिल गई थी और इसको जो है बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट कंसिडर किया जाता है अमेरिकन हिस्ट्री में। आज़ादी इनको किससे मिली थी? ब्रिटिश रूल से। अब representatives the Declaration of Independence, मतलब यहाँ पे इसमें ये मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि कौन थे जिन्होंने इस डॉक्यूमेंट को रिप्रेजेंट किया, ठीक है। अब आपने इसको समझना है। The Declaration of Independence was not represented by individuals. Again वही पॉइंट रिपीट की गई है जो हमने पिछले स्लाइड में डिस्कस किए, ठीक है। The delegates who attended the Second Continental Congress which drafted and adopted the Declaration of Independence. देखो दो दफ़ा जो है मीटिंग अटेंड हुई थी, एक फर्स्ट में तो कुछ भी नहीं हुआ था, बस सिर्फ ये कहना था कि भाई जुल्म हो रहा है, 13 कॉलोनीज पे कुछ करना है, ठीक है। सेकंड में क्या हुआ, सेकंड में लोगों ने क्या किया कि भाई हमने तो अब आज़ादी लेनी है और इस तरह इन्होंने आज़ादी ले ली। आज़ादी किससे ली? ब्रिटेन से। तो कहते हैं ना कि यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी की सेकंड कॉन्टिनेंटल में बहुत चेंजेस आई, मतलब बहुत कुछ हुआ। Which drafted and adopted the Declaration of Independence, मतलब सेकंड कॉन्टिनेंटल कांग्रेस में जुलाई 14 को 4 जुलाई को 1776 को इन्होंने एक डॉक्यूमेंट या एक जो है लाइक ड्राफ्ट रिप्रेजेंट की, किसके नाम से? The Declaration of Independence. अब ये Declaration of Independence means America की बात हो रही है। Included some of the most prominent figures in American history including, अब ये इंपॉर्टेंट फिगर्स हैं, मैंने क्या बताया कि एक बंदे को मेंशन हम नहीं कर सकते, तुम ये नहीं कह सकते कि भाई Thomasjefferson ने, ठीक है Thomasjefferson ने लिखा है, लेकिन इसको एडिटिंग और इसकी बहुत कुछ लिखने में लाइक एक किस्म की एडिटिंग जो करना या ड्राफ्ट करना, उसमें दूसरे लोगों का भी बड़ा हाथ है, जिसमें जॉन एडम्स हैं, ये उसके जगह का नाम है, और इस तरह बेंजामिन फ्रैंकलिन ऑफ पेंसिल्वेनिया, मतलब वो स्टेट्स के नाम है, ठीक है। Thomasjefferson कहाँ के थे? वर्जीनिया के थे। Primary author of the declaration, देखिए यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी कर दी। Roger Sherman of Connecticut, Robert R Livingston of New York के थे, Richard Henry Lee of Virginia के थे, John Hancock of Massachusetts who served as the president of the Congress. और ये इंपॉर्टेंट नाम है, ये भी आप लोगों ने याद रखना है MCQs के लिए कि ये उस वक्त किसके थे? प्रेसिडेंट थे, किसके? कांग्रेस के। तो ऑब्वियसली जब इनके प्रेसिडेंट हो गए, इनके सब कुछ, तो इन्होंने तो साइन करना था। जब इन्होंने साइन किया, अब आगे नहीं इसको इन्होंने रिप्रेजेंट करना था किसको? ब्रिटिश गवर्नमेंट को। अब ब्रिटिश गवर्नमेंट का क्या एक्शन था वो हम नेक्स्ट स्लाइड्स में देखेंगे कि क्या हुआ था फिर।
These and other delegates worked together to draft the Declaration of Independence. तो यही लोग थे जिन्होंने ड्राफ्ट किया, एडिट की और Declaration of Independence को। Who declared the 13 American colonies to be free and independent states. तो इन्होंने आज़ादी दिलाई किसको? 13 अमेरिकन स्टेट्स को। No longer under British rule, ताकि वो ब्रिटिश उस पर रूल ना करे। अच्छा, ब्रिटिशर्स देखा जाए तो दुनिया के आधे ममालिक पे या आधे स्टेट्स पे तो इन्होंने अपनी कॉलोनीज़ बनाई थी, मतलब ये रूल करते थे। जैसे एशिया, अफ्रीका में कुछ ममालिक थे, इसी तरह अमेरिका, इवन अमेरिका को भी इन्होंने नहीं बख्शा, अमेरिका को भी इन्होंने मतलब अमेरिकन पे भी इन्होंने रूल किया है। अब ये थोड़े बहुत शरीफ बन गए। The document was then signed by the delegates and sent to the British government. फिर इस तरह इस पर साइन हुई, किसने की साइन? कॉन्टिनेंटल कांग्रेस वालों ने। फिर इसको किसके रिप्रेजेंट किया था? ब्रिटिश गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट की। Marking the start of the American Revolution, ताकि अमेरिकन रेवोल्यूशन स्टार्ट हो सके, मतलब अमेरिका की जो है इनकलाब आ सके अमेरिका में। खैर, अब यहाँ पे जो है लाइक इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो ख़त्म हो गए। अब इसकी हम समरी देखते हैं। The Declaration of Independence was actually adopted on July 4th। अच्छा, इसमें बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि भाई 14 जुलाई है या 4 जुलाई, तो इसमें आप लोगों ने मिस्टेक नहीं करनी, 4 जुलाई है और 1776 है, सो इसको आप लोगों ने कंफ्यूज नहीं करना 14 जुलाई से, 4 जुलाई, not July 14। यहाँ पे देखो इन्होंने मेंशन भी कर दिया। This document is a statement adopted by the Continental Congress. Continental Congress क्या है, इसको हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, ठीक है। Which declare that the 13 colonies regarded themselves as a new nation. ये एक न्यू नेशन बन गई है। 13 कॉलोनीज जो थी अमेरिका की, वो किसके हाथ में थी? ब्रिटिशर्स के हाथ में थी। तो वो एक न्यू लाइक क्या कहते हैं, मतलब एक न्यू मुल्क बन गया। वो मुल्क का नाम क्या रखा गया? America. The United States of America, ताकि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका कहा जाए, and were no longer part of the British Empire, और वो ब्रिटिश एम्पायर के मतलब अंडर ना रहेंगे अब, मतलब वो ख़ुद आज़ादी, मतलब वो अब क्या हो गए, आज़ाद हो गए। The Declaration was primarily written by Thomas Jefferson. Thomas Jefferson इसको लिखा, although it was also influenced by ideas and feedback from other members, लेकिन आइडियाज़, एडिटिंग वगैरह दूसरे मेंबर्स ने भी की है कॉन्टिनेंटल कांग्रेस के। It is considered one of the most important documents in American history. बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है अमेरिकन हिस्ट्री में, अमेरिकन लाइक स्टडी में, as it laid out the principles of individual liberty. अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। देखो इससे क्या हुआ, इससे जो है लिबर्टी मिली, आज़ादी मिली, किसको? इंडिविजुअल को, मीन्स एक बंदे को, एक आम बंदे को नेचुरल राइट्स मिले, ठीक है, पॉपुलर सुवरेनिटी, मतलब आप खुद अपना गवर्नमेंट बना सकते हैं आप, that have guided the country's development and growth over the past 2 centuries. तो इससे क्या हुआ भाई, जब आप अपना मुल्क बनाएंगे तो इससे आपके मुल्क को जो है लाइक ग्रोथ भी मिलेगी और आपकी इकॉनमी भी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। मतलब ये इन्होंने 2 साल, 2 सेंचुरीज़ तक एक दूसरे के हाथों में थे।
The Declaration of Independence also played a critical role in inspiring other nations. तो इससे क्या होता है कि जैसे ही around the world to fight for their own independence from colonial powers, तो कहते हैं कि इससे क्या हुआ, इससे दूसरे जो ममालिक थे उनको भी लाइक एक किस्म की जो है एक पावर मिली, एक इंकरेजमेंट मिली कि भाई आप लोगों ने भी अपने राइट्स के लिए लाइक वॉइस रेज करनी है, अपने राइट्स के लिए खड़ा होना है। Its impact can be seen in French Revolution. इससे क्या हुआ, फ्रेंच रेवोल्यूशन आई, ठीक है, जैसे अमेरिकन रेवोल्यूशन फिर French revolution I, which began just over a decade after the declaration was adopted. जो बिल्कुल एक डिकेड के बाद जो है फ्रेंच रेवोल्यूशन आई, मतलब इनकी आज़ादी के बाद डायरेक्ट फिर French revolution I. The unanimous declaration of the 13 states of America, also known as the Declaration of Independence. तो इसको डिक्लेरेशन ऑफ यूनानिमस डिक्लेरेशन को क्या कहा जाता है, इसको the declaration of independence भी कहा जाता है। Was a document adopted by the Continental Congress. ये अगेन वही चीज़ मेंशन की गई है, 13 कॉलोनीज थी, किसके हाथ में थी, ब्रिटिश रूल कर रहे थे। The Declaration of Independence was primarily written by Thomas Jefferson. ये वही सेम पॉइंट्स रिपीट हो रहे हैं, बस ये कुछ इंपॉर्टेंट जैसे हैप्पीनेस आ गई, मतलब ऑब्वियसली जब आप आज़ाद होते हो तो एक खुशी होती है, तो इस तरह लिबर्टी इनको मिली और इनके राइट्स वगैरह जो है इनको मिलने स्टार्ट हो गए, unalienable rights. The document goes to list the grievances of colonists against the British government. ये मतलब जो इनके शिकायत थे, ग्रीवेंसेस मीन्स शिकवे, शिकायत वगैरह, तो ये जो है अब इनसे जो है लाइक एक किस्म की जो आज़ादी थी वो मिल गई कि अब इन्होंने कोई शिकायत नहीं लगानी ब्रिटिशर्स को, अब ये ख़ुद आज़ाद हो गए। Including taxation without representation, and ये बहुत important point, taxation, no taxation without representation, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये किस लिए कहा गया था, ये इसलिए कहा गया था कि भाई अगर हम जो एक टैक्स देते हैं तो हमारी रिप्रेजेंटेशन भी होनी चाहिए। ये कॉलोनीज़ वालों का मानना था, मतलब जो 13 कॉलोनीज़ थे उनका ये मानना था कि अगर हम टैक्स देते हैं ब्रिटिशर्स को तो हमारी रिप्रेजेंटेशन भी होनी चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट, और यही चीज़ थॉमस पेन ने भी डिस्कस की थी अपने वर्क में, अपने डॉक्यूमेंट में, कॉमन सेंस में। उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। I don't know why you are missing these videos, believe me, इसको बहुत ही हार्ड वर्क के बाद बनाई जाती है और बहुत सी रिसर्च होती है इस पर। Declaring the colonies to be free and independent states and calls upon all citizens to support the cause of independence, ताकि दूसरे जो सिटीजन्स हैं उनको भी आज़ादी मिले और इस तरह उनको एक किस्म की कॉल जो होती है ना, लाइक वो मिली कि आपने अपने राइट्स के लिए स्टैंड लेना है। The signing the declaration of Independence marked a pivotal moment. Pivotal means अहम moment in American history. ये एक अमेरिकन हिस्ट्री में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। And is celebrated each year on July. कहते हैं कि इस आज़ादी को जो है 4 जुलाई को ज़रूर मनाया जाता है।
इसके थीम्स देखते हैं। आपको I hope summary समझ आई होगी, डाकू जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, कंटिनेंटल कांग्रेस है क्या, ये सब कुछ आपको I hope समझ आ गई होगी। अब नेचुरल राइट्स देखते हैं। Natural rights, the Declaration of Independence proclaims that all people have certain unalienable rights. सबसे पहले इंपॉर्टेंट थीम है नेचुरल राइट्स के सब लोगों के जो है एक राइट्स होते हैं, चाहे वो लिबर्टी से रिलेटेड हो, फ्रीडम हो या जो भी हो, उनके राइट्स होते हैं, ह्यूमन बीइंग से राइट्स होते हैं, including life, liberty, pursuit of happiness, खुशी के जो राइट्स हैं। These rights are not granted by the government but are inherent to every human being. कहते हैं कि ये राइट्स जो है गवर्नमेंट नहीं देती, लेकिन ये जो है ऑब्वियसली इनहेरेंट है, इंसान के साथ ही आते हैं जब वो पैदा होता है, in every human being. The document is also asserts that governments are instituted to secure these rights. और ये डॉक्यूमेंट आपको ये भी बताती है कि भाई जो गवर्नमेंट है वो लोगों को सर्व करे, लोगों की खिदमत के लिए होती है जो गवर्नमेंट होती है, लेकिन यहाँ पे सब कुछ उल्टा होता है। And if they fail to do so the people have the right to alter or abolish them. अगर वो लोगों को राइट्स देने में नाकाम होती है तो लोगों को हक है कि वो अपने राइट्स के लिए स्टैंड लें और उसकी हुकूमत को जो है एबॉलिश करे, ख़त्म करे। एबॉलिश मीन्स ख़त्म करना। Consent of the governed. The Declaration of Independence emphasizes that government's consent means like रजामंदी। The Declaration of Independence emphasizes that governments derive their just powers from the consent of the government. कि जो Declaration of Independence ये था वो इस चीज़ को एम्फेसाइज कर रहा था कि भाई हमने ख़ुद जो है अपनी रजामंदी से जो है गवर्नमेंट बनानी है, अपने ख़ुद लाइक पावर्स वगैरह ख़ुद लेने हैं। This means that the people have the right to choose their leaders and to hold them accountable. कहते हैं कि इसमें ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट था कि मतलब लोग खुद जो है लोगों को चूज़ करेंगे। वही बात आती है ना कि नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। अगर मैं टैक्स देता हूँ तो भाई मेरी रिप्रेजेंटेशन भी होनी चाहिए। तो सेम यही बात कह रहे हैं कि अगर हमारे लोग सेलेक्ट भी करते हैं तो हमारे लोगों को राइट भी है कि उसे ख़त्म कर सकें, या हमारे लोगों की जो है रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए। अब कॉलोनीज़ है तो उनकी क्या रिप्रेजेंटेशन हो सकती है? अगर कोई पोस्ट दी भी जाती है तो ऑब्वियसली वो बंदा भी उनके अंडर ही काम करता है। Limited government. The Declaration of Independence expresses a belief in limited government. अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और ये आप ऑब्ज़र्व भी करें आजकल की दुनिया में, मतलब अभी आप भी देख सकते हैं। लिमिटेड गवर्नमेंट बहुत इंपॉर्टेंट। लिमिटेड गवर्नमेंट से मुराद जो प्रेसिडेंटल सिस्टम होता है जिसमें प्रेसिडेंट के पास बहुत सारे इख्तियारात होते हैं। अब जो ममालिक है जिसके पास प्राइम मिनिस्टर हैं उनके पास इतने इख्तियारात नहीं होते और वो किसी और के हाथों में होते हैं।
The document asserts that government should only exist to protect the rights of people and that should it not be allowed to become too powerful or oppressive. कि लोगों को जो राइट्स है उनको प्रोटेक्ट करे गवर्नमेंट को चाहिए, ना कि उनको ऑप्रेस करे, मतलब उन पर जुल्म करे। अब ये सारी चीज़ें क्यों किया करें, मतलब इंपॉर्टेंट थीम्स बन रहे हैं, क्योंकि उस वक्त ये कॉलोनीज थी तो ऑब्वियसली इन पर भी जुल्म होता था। Self government. The Declaration of Independence asserts that people have the right to govern themselves, कि वो ख़ुद को सर मतलब ख़ुद को भी लाइक एक किस्म की जो कहते हैं ना कि आप अगर किसी को सेलेक्ट करते हो तो आपके पास ये राइट भी है कि आप उसे गिरा भी सकते हो। This means that the people should have a say in how they are governed and how should be able to participate in the political process. और ये भी बताया जाता है कि भाई अगर आपको हमने सेलेक्ट की भी किया है ना, मतलब किसी गवर्नमेंट को बनाया भी है, तो हमें ही बताना है कि भाई आपने किस तरह हमें रूल करना है और हमारी पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है। मतलब पार्टिसिपेशन से मुराद ये नहीं कि आप सारे दुनिया के जितने भी लोग हैं वो पॉलिटिक्स ज्वाइन करें। पार्टिसिपेशन से मुराद ये कि आप अगर वोट देते हैं तो आपके वोट की कदर होनी चाहिए। आपके वोट की कदर इस तरह होनी चाहिए कि जो आप डिमांड करते हैं वो पूरी भी होनी चाहिए, आपके राइट्स का ख्याल रखा जाए। रेवोल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट थीम है इसका। The Declaration of Independence asserts that the people have the right to revolt against an unjust government. Unjust means नाइंसाफ, कि लोगों के पास ये हक है कि वो रेवोल्यूशन मतलब इनकलाब लाए जो अनजस्ट गवर्नमेंट हो, मतलब जो जिसके पास जो नाइंसाफ़ी करता हो। This is a radical idea that was controversial at the time, but it has become a fundamental part of American political thought. ये obviously एक आइडिया अजीब था, लेकिन उस वक्त, क्योंकि उस वक्त obviously जब आप किसी के हाथ में होते हैं ना, किसी की कॉलोनी होते, तो बहुत मुश्किल होता है रेवोल्यूशन लाना, क्योंकि रेवोल्यूशन इनकलाब खून मांगता है और ये हर कोई नहीं दे सकता और ना हर कोई रेवोल्यूशन ला सकता है। तो ये इम्पोर्टेंट था, मतलब एक फंडामेंटल पार्ट था। Overall the Declaration of Independence represents a committee to the principles of freedom, कि एक किस्म की फ्रीडम मिले, डेमोक्रेसी होनी चाहिए, सेल्फ गवर्नमेंट होनी चाहिए। It's a statement to the ideal upon which the United States was founded and countries. और यही चीज़ें आपको आजकल यूनाइटेड स्टेट्स में देखने को मिलती है। वहाँ पे फ्रीडम है, डेमोक्रेसी है, सेल्फ गवर्नड है and they are enjoying their lives. Inspiration of people around the world who seek liberty and justice, कि जिन्होंने लिबर्टी लेनी है या जो लिबर्टी मतलब आज़ादी चाहिए, आज़ादी हासिल करनी है या जस्टिस चाहिए हो, तो वो अमेरिका को भी देख सकते हैं कि अमेरिका किस तरह, अमेरिका आपके लिए एक इंस्पिरेशन है, मतलब किस तरह वहाँ पे लोग आज़ाद हैं। सो दोस्तों ये था डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस। बहुत से लोगों की फरमाइश पे ये वीडियो बनी है। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। I tried my best, video पे बहुत मेहनत हुई है, बहुत रिसर्च के बाद ये वीडियो बनाई है। सो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि वीडियो कैसे लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम ये देखेंगे इसका जो पार्ट 3 होगा उसमें हम वो जो डॉक्यूमेंट है उसको सामने रखेंगे कि उस डॉक्यूमेंट में है क्या, वो डॉक्यूमेंट्स हम पढ़ेंगे। सो I hope आपको समरी, थीम, कॉन्टिनेंटल कांग्रेस है क्या, कौन रिप्रेजेंटेटर्स थे और ये सब कुछ समझ आया होगा। बाकी इसके जो फर्स्ट पार्ट है, ThomasJefferson कौन थे, उसको भी पढ़िएगा, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट थे, इंपॉर्टेंट फिगर हैं अमेरिकन हिस्ट्री में। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, take care of yourself.